आज 2023 का अंतिम दिवस है और साथ में आज श्रील Bhakti Siddhant Sarasvati Thakur जी का तिरोभाव दिवस है, है ना। तो इसके उपलक्ष्य में हम लोग चर्चा करेंगे आज। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो भगवद गीता का जो श्लोक लिखा हुआ है बोर्ड पर, यज्ञार्थात् कर्मणोऽन्यत्र लोको अयं कर्म बंधनः तदर्थं कर्म कौन्तेय मुक्त संगः समाचर। यज्ञ अर्थात एकमात्र यज्ञ या विष्णु के लिए किया गया, कर्मण कर्म की अपेक्षा, अन्यत्र अन्यथा, लोक संसार, अयम यह, कर्म बंधन कर्म के बं-, कारण बंधन, तत् उस अर्थम के लिए, कर्म कर्म, कौन्तेय हे कुंती पुत्र, मुक्त संग संग से मुक्त, फल की आकांक्षा से मुक्त, समाचार भली भांति आचरण करो। अनुवाद तात्पर्य शब्दार्थ श्रील प्रभुपाद जी के द्वारा। श्रील प्रभुपाद की। श्री विष्णु के लिए यज्ञ रूप में कर्म करना चाहिए, अन्यथा कर्म के द्वारा इस भौतिक जगत में बंधन उत्पन्न होता है। अतः हे कुंती पुत्र, उनकी प्रसन्नता के लिए अपने नियत कर्म करो, इस तरह तुम बंधन से सदा मुक्त रहोगे। तात्पर्य, चूँकि मनुष्य को शरीर के निर्वाह के लिए भी कर्म करना होता है, अतः विशिष्ट सामाजिक स्थिति तथा गुण को ध्यान में रखकर नियत कर्म इस तरह बनाए गए हैं कि उस उद्देश्य की पूर्ति हो सके। यज्ञ का अर्थ भगवान विष्णु है। सारे यज्ञ भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए हैं। वेदों का आदेश है यज्ञो वै विष्णु। दूसरे शब्दों में, चाहे कोई निर्दिष्ट यज्ञ संपन्न करे या प्रत्यक्ष रूप से भगवान विष्णु की सेवा करे, दोनों से एक ही प्रयोजन सिद्ध होता है। अतः जैसा कि श्लोक में संस्तुत किया गया है, कृष्ण भावनामृत यज्ञ ही है। वर्णाश्रम धर्म का भी उद्देश्य भगवान विष्णु को प्रसन्न करना है। वर्णाश्रम आचारवता पुरुषेण परः पुमान विष्णु आराध्यते, विष्णु पुराण 3.8.8। अतः भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए कर्म करना चाहिए। इस जगत में किया जाने वाला अन्य कोई कर्म बंधन का कारण होगा, क्योंकि अच्छे तथा बुरे कर्मों के फल होते हैं और कोई भी फल कर्म करने वाले को बांध देता है।
अतः कृष्ण विष्णु को प्रसन्न करने के लिए कृष्ण भावनान्वित होना होगा। और जब कोई ऐसा कर्म करता है तो वह सदा मुक्त, मुक्त दशा को प्राप्त रहता है। यही महान कर्म कौशल है। और प्रारंभ में इस विधि में अत्यंत कुशल मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। अतः भगवत भक्त के निर्देशन में या साक्षात भगवान कृष्ण के प्रत्यक्ष आदेश के अंतर्गत, जिनके अधीन अर्जुन को कर्म करने का अवसर मिला था, मनुष्य को परिश्रम पूर्वक कर्म करना चाहिए। इंद्रिय तृप्ति के लिए कुछ भी नहीं किया जाना चाहिए, अपितु हर कार्य कृष्ण के प्रसन्नता के लिए होना चाहिए। इस विधि से न केवल कर्म के बंधन से बचा जा सकता, अपितु इससे मनुष्य को क्रमशः भगवान की वह प्रेमा भक्ति प्राप्त हो सकेगी जो भगवत धाम को ले जाने वाली है। हरे कृष्णा। तो आपको आज हम लोग Bhakti Siddhant Sarasvati Thakur जी का तिरोभाव दिवस है। आप में से कितने लोग Bhakti Siddhant Sarasvati Thakur जी के बारे में जानते हैं? हाथ उठाइए। ओके। आप में से कितने लोग श्रील प्रभुपाद जी के बारे में जानते हैं? Okay, very good. तो श्रील प्रभुपाद जी जो सामने बैठे, इस्कॉन के संस्थापक आचार्य, जो नहीं जानते पीछे देख लीजिए, आसन पे बैठे हैं। अब कितने लोग जानते हैं प्रभुपाद जी के बारे में? हाथ उठाइए। अभी भी को कितने लोग हैं जो श्रील प्रभुपाद जी के बारे में नहीं जानते? सब जानते हैं? हम्म? तो इनके जो श्रील प्रभुपाद जी के गुरु महाराज थे Bhakti Siddhant Sarasvati Thakur, और उनका जन्म हुआ 1874 ईस्वी में, फरवरी 1874। कहाँ पे हुआ जन्म, कौन बताएँगे? जगन्नाथपुरी, वेरी गुड, जगन्नाथपुरी धाम की। और जब इनका जन्म हुआ, जन्म से पहले इनके पिताजी जो थे भक्ति विनोद ठाकुर जी, तो उनका वो जो है वहाँ पे जगन्नाथपुरी में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे 1874 में, तो वहीं पे रहते थे। गए आप लोग जन्म स्थान Bhakti Siddhant Thakur के? Very good. Jagannathpuri जाएँगे तो जो रथ यात्रा का जो रोड है उसी रोड पे आता है। हम लोग जब जाते हैं तो वहाँ पर रुकते हैं ना।
तो Bhakti Siddhant Sarasvati Thakur जी जो हैं, जब जन्म से पहले उनके पिताजी की इच्छा थी कि एक ऐसी संतान हो जो श्री चैतन्य महाप्रभु के संदेश का प्रचार करे पूरी दुनिया में। हर पिता जो है तो संतान, माता पिता संतान को जन्म देते हैं, है ना, और उनका कुछ विजन होता है, है ना। तो कुछ माता पिता ज़्यादातर उनका विजन ये होता है कि मेरा बेटा आईएएस अफसर बने, मेरा बेटा खूब पैसा कमाए, है ना, और बड़ा बड़ा बंगला बनाए, यही होता है ना, गाड़ी लेकर आए, बड़ी गाड़ी, है, सही बोल रहा हूँ। और विवाह हो जाए उसका, और सुंदर पत्नी आए, बहू एक आए, हैं, और फिर नाती पोते आए, और फिर परिवार, छोटा परिवार, सुखी परिवार, हैं, और खूब मजे मस्ती करें, थोड़ा टूर उर जाएं, गोवा, खंडाला, और कभी मूड चेंज करने के लिए थोड़ा तीर्थस्थ यात्रा भी कर लें, हैं, फ्लेवर चेंज, है ना। तो ये लक्ष्य होता है संतान उत्पत्ति का, होता यही होता है ना। लेकिन भक्ति विनोद ठाकुर जी का ऐसा नहीं था। वो एक ऐसी संतान चाहते थे जो संसार में भगवत गीता, श्रीमद् भागवत, श्री चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं को प्रचारित करे, भगवत भक्ति का प्रचार करे, और इस संसार में जितने दुखी जीव हैं, सब लोग मोबाइल साइलेंट में कर लीजिए। एक बार फिर से सूचना दिया जा रहा है, जो नहीं साइलेंट करेंगे अगली बार जिनका मोबाइल बजेगा उनका अगले संडे का लव फीस्ट स्पॉन्सर कराया जाएगा, ठीक है। कहाँ है नोट कर, रेडी कोई है जो नोट करेगा? अगले, अगले दो तीन महीने का हो व्यवस्था हो सकता है। देखो नोट करो, कहाँ बजा है, किनका बजा था, हाथ उठा दीजिए।
देखो ध्यान रखो, अलर्ट रहो। <clears throat> तो हम लोग को शिक्षा लेनी चाहिए भक्ति विनोद ठाकुर जी से, है ना, कि ऐसी संतान जो भक्त हो भगवान के, है ना। और उसका मिशन एक ही, जब भी आपका संतान पूछे मम्मी पापा आप मुझसे क्या चाहते हो, क्या बनूं मैं, इंजीनियर, डॉक्टर, लॉयर, तो आप बोलो नहीं, अच्छा भक्त बनो। क्या क्या बोलने का? अच्छा भक्त बनो। अगर ब्रह्मचारी बन सको तो बेस्ट है, है? ठीक बोल रहे हैं? हम्म? लेकिन कम से कम अच्छा गृहस्थ बनो, हैं, ताकि दोबारा इस संसार में नहीं आना पड़े तुमको, है ना। जब भी बच्चा पूछे तो उसको यही बताना चाहिए, है ना, कि धन ऐश्वर्य के पीछे मत भागना बेटा। हम्म? <clears throat> एक रानी थी मंदालसा, है ना, उसके गीत आप लोग कितने लोग, वो अपने जो छोटा बच्चा था जब लोरी सुनाती थी उसको, तो क्या उसकी लोरी कितने लोगों ने सुना है? संस्कृत में है, पुराणों से निकाला गया है लोरी, है? बताइए कौन, किसको पता है मंदालसा का नाम कितने लोगों ने सुना है? हाँ, उस लोरी को याद कर लेना चाहिए हर माँ को, अपने बच्चे को सुनाना चाहिए, हैं? <clears throat> उसमें बताती है कि तू मेरा पुत्र नहीं है। क्या बता सुना रही है? तू ईश्वर का अंश है, हम्म? तुझे अपने जीवन को सिद्ध करना है और भगवान के धाम जाना है। बचपन से उसको गोद में लेकर सुनाती है, हैं? <laughs> और तू नित्य है, सच्चिदानंद है। अरे बेटा तू रोता क्यों है, हैं? अज्ञानता को दूर करके और तू याद कर कि तू कौन है, तू ब्रह्म है, हैं? सच्चिदानंद है, हैं? तू ये शरीर नहीं है, तू शाश्वत चिन्मय आनंदमय आत्मा है। ऐसे गाती थी, याद दिलाती थी उस बच्चे को, है ना। हाँ, नोट कीजिए जल्दी, हरि बोल, पकड़ो पकड़ो।
कोई नोट नहीं कर रहा है, प्रभु आप लोग क्या कर रहे हो, सब ध्यान करो, कितना लव फिस्ट स्पॉन्सर हो जाएगा। आप लोगों को मतलब फंड रेजिंग नहीं करना है लगता है। तो इस प्रकार से हम अपने संतान को, तो भक्ति विनोद ठाकुर जी को ना, जब भी संतान जो है वो बोले है ना मैं फेल हो गया तो कोई बात नहीं, फेल हो गया तो माला करो, क्या जप करो, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम, है चिंता मत करो, केवल हरे कृष्ण करो। है <clears throat> अभी एक जगह है कोटा राजस्थान में, वहाँ पे लाखों की संख्या में स्टूडेंट वहाँ पे रहते हैं, कंपटीशन की तैयारी करते हैं, और हर साल कम से कम सौ बच्चे वहाँ आत्महत्या करते हैं, है ना, हर एक दो दिन हुई थी। देखो सही बोल रहा है, इसकी उम्र के लड़के होते हैं सारे, है ना, देखिए, है ना। और माता पिता बहुत इतना ज़्यादा उन पे प्रेशर डाल देते हैं, हैं कि वो भूल ही जाता है कि वो आत्मा है, है ना। नहीं हुआ कोई बात नहीं, हरे कृष्णा करो, छोड़ो, है कि नहीं। तो क्यों रोता है तू, हैं? तू ईश्वर का अंश है, जिसके पिता प-, परम ब्रह्म परमेश्वर हैं, जिसकी माता लक्ष्मी है, उसको टेंशन की क्या जरूरत है, है कि नहीं। ऐसे कहते कोई बच्चा आत्महत्या नहीं करेगा, है कि नहीं। माता पिता अगर ऐसे बोल दें, है ना, कोई बोले, नहीं नहीं नौकरी पढ़ाई नहीं करेगा, पास नहीं हुआ तो नौकरी कैसे लगेगा, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, विवाह कैसे, अरे विवाह की क्या जरूरत, देखो मेरे विवाह नहीं हुआ, खुश हूँ मैं, आपको अपने बेटे को खुश देखना है, है कि नहीं। क्या इतना विवाह विवाह है, उसकी किस्मत में जो होगा वो होगा, है कि नहीं। इतना क्यों टेंशन देने का और लेने का ना, आनंद में रहना चाहिए। बच्चे को प्रेशर इतना डाल देते हैं, अरे वो मर जाता है ना। हाँ, तो नहीं करने का ऐसा है, बच्चों को इतना प्रेशर मत डालो। हम्म? आप देखो मुसलमान सब कितने बच्चे खुश रहते हैं, अरे कोई बात नहीं, पढ़ाई नहीं, स्कूल ही नहीं भेजते, जाओ मदरसा सीखो, थोड़ा पढ़ाई कर लो, उसके बाद जो मिला नौकरी शुरू कर दो, है कि नहीं? क्या इतना टेंशन लेना है? हम्म? हाँ, हिंदू माता पिता, नहीं बेटा, नहीं बेटा, अगर, अगर इंजीनियर से नीचे तो कुछ बनना ही नहीं है, नहीं तो चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा तू। नहीं बेटा, नाक कट जाएगी बेटा, हैं? अरे तुम्हारी नाक कटेगी, मेरा जीवन ही कट रहा है, तुमने नाक के चक्कर में मेरा पूरा लाइफ बर्बाद कर रहे हो तुम, हैं? नाक पता नहीं लोगों को इतना प्रिय क्यों है, है ना, कि इसके लिए कितनी बलि चढ़ाओगे तुम बच्चों की अपनी नाक के लिए, नाक को सेफ रखने के लिए, है ना। समाज में लोग क्या कहेंगे, देखो पड़ोसी का बेटा, पड़ोसी का बेटा देखो क्या कर दिया, तू नालायक, है ना। तुलना करते हैं, क्या करते हैं? तुलना, कंपेयर, कंपेयर करते हैं। हम्म। हम बोल रहे कोई बात नहीं है, फेल हो गया, शाबाश, come on, very good, well, well done, अब चलो माला पकड़ो करो, ऐसे जब करो तो ईश्वर का अंश है, तो ये चिंता की कोई बात नहीं, ऐसे बोलना चाहिए, है कि नहीं? जप करने के लिए बोलिए उसको, देखिए कितना खुश हो जाएगा ना। कई बच्चे जप करना चाहते हैं, माता पिता एक, अभी कोई, अभी क्या क्यों जप कर रहा है, हैं, चल पढ़ाई कर, हैं, जप छोड़ो, हैं, उसका आनंद आ रहा है। नहीं, प्रेशर, प्रेशर, इतना प्रेशर है, है ना, आज के स्टूडेंट के ऊपर बहुत प्रेशर है। कई सारे स्टूडेंट जो है देखो आत्महत्या कर रहे हैं, डिप्रेशन में जी रहे हैं, है ना, क्योंकि माता पिता को पता नहीं है कुछ भी, है। <clears throat> तो इसलिए माता पिता को अगर वो समझ जाएं कि मेरे बच्चे का जी लक्ष्य क्या है, विजन क्या है उसके लिए, हम्म, हर इंसान को भगवान ने जन्म दिया है, उसके लिए कुछ सोचा होगा भगवान ने, है कि नहीं? तो बस उसको उससे बनने दो, हम्म, क्या उसको बनने दो ऐसा है, उसको एक चीज जरूर देना, सत्संग, बस।
सत्संग में बैठाइए, बाकी और कुछ उसकी किस्मत जैसी होगी उसके अनुसार वो सेपअप हो जाएगा। सत्संग में रहेगा तो अच्छी बुद्धि रहेगी उसकी, है ना, कम से कम बोझ नहीं बनेगा संसार पे, है कि नहीं। बाकी जहाँ तक रही बात तेज चलाने की, तो तत्प्रयासो न कर्तव्यो यद आयु व्यय परम न तथा बिंदते छेवम मुकुंद चरणाम्बुजम सुखम ऐन्द्रियकम दैत्या देह योगेन देहिनाम सर्वत्र लभ्यते दैवात् यथा दुखम अयत्नतः, यथा दुखम अयत्नतः। जैसे दुख, दुख को प्राप्त करने के लिए आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आप कितने घंटे मेहनत करते हो ताकि दुख आए आपके ऊपर? हम्म? कितने साल तैयारी करते हो दुख के लिए? हैं? नहीं, अपने आप आता है दुख, अपने आप आता है। जब टाइम होगा आएगा। आप कितना भी काएं काएं कर लो, कितना भी बचने का प्रयास कर लो, जिसको कोरोना होना था हुआ, जिसको मरना था मरा, जिसको जीना था तंदुरुस्त है। देखो कोरोना आ गया चला गया, है कि नहीं? और नहीं तो जो कोरोना वॉरियर थे वो भी चले गए, दूसरे को बचाने गए तो खुद ही मर गए। तो जिस प्रकार से दुख जो है वो बिना परिश्रम के मिलता है, उसी प्रकार से सुख भी बहुत ज़्यादा परिश्रम करने की जरूरत नहीं है। ओवर हार्ड वर्क, गधा कितना भी हार्ड वर्क कर ले घोड़ा नहीं बन सकता। बन सकता है? गधा गधा ही रहेगा, और गधा गधा रहे तो ज़्यादा अच्छा लगता है। जब गधा घोड़ा बनने का प्रयास करेगा, दौड़ेगा तो बहुत बुरा लगता है, है कि नहीं? भद्दा लगेगा। हम्म? तो जो जैसा है, जिसको ईश्वर ने जिस स्वभाव का बनाया है उसी प्रकार से उसको आगे बढ़ने देना, जिसमें एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं है। अरे वो देखो वो तो घोड़ा है, तू गधा रह गया है, तो घोड़ा बनाया गया उसके लिए, उसको घोड़ा है, हमको गधा बनाया भगवान, इसलिए हम गधे रहेंगे, क्या दिक्कत है? गधे रहने में आनंद का अनुभव करो। है? कुछ काम ऐसा है जो केवल गधा करता है, घोड़ा नहीं कर सकता, है कि नहीं? हर चीज की आवश्यकता है संसार में, है ना? हम्म? जैसे आपके हाथ में पांच उंगली है, सबसे बेस्ट उंगली कौन है?
बताइए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट उंगली कौन है? सारे इंपॉर्टेंट है। बोले नहीं, ये बड़ा वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे लंबा है ये, हैं? ऐसा है क्या? चाहे बड़ा हो या छोटा, सबका अपना अपना क्या है, रोल है, इंपॉर्टेंस है। भगवान ने सोच समझ के बनाया ना बड़ा छोटा, सब बराबर हो जाए तो कैसा रहेगा? पाँचों उंगली का साइज बराबर हो जाए तो अच्छा रहेगा, काम कर पाएँगे हम लोग? बताइए, बोल ही नहीं रहे आप लोग, कुछ तो बोलिए। काम नहीं कर पाएँगे आप, आप भोजन भी उठा नहीं सकते, है कि नहीं? तो भगवान अगर छोटा बड़ा बना रहे हैं तो कुछ सोच समझ के बनाया ना। हम्म, कुछ सोच समझ के बनाया। हर जो छोटा है उसका भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, रोल है, है कि नहीं? तो भगवान क्या सोच के छोटा बनाए उसको समझना चाहिए, क्यों इसको छोटा बनाया गया है, है ना? और उसको उसमें रहने दो, छोटा ही रहने दो। नहीं अच्छा इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, थोड़ा रोज खींचेंगे इसको, एवरी डे एक्सरसाइज है, थोड़ा बड़ा करेंगे इसको, बहुत भद्दा लग रहा है ये, छोटा लग रहा है ये, बड़ा, ऊंच नीच का भेदभाव है, है ना? सबको बराबर, सब बराबर है, सब बराबर है। ऊंच नीच का भेदभाव मिटा दो, हम्म? भेदभाव मिटाओ लेकिन ऊंच नीच मत मिटाओ, हैं? ऊंच नीच का भेदभाव उठाओ, उड़ाओ, ऊंच नीच मत उड़ाओ। समझ में? ऊंच नीच तो रहेगा, आज भी है, कल भी था, आगे भी रहेगा, है कि नहीं? लंबा का भी जरूरत है, मोटा का भी जरूरत है, नाटे का भी जरूरत है, सबका जरूरत है। वैरायटी, क्या वैरायटी? जैसे गार्डन में केवल लाल रंग के फूल हो वो ज़्यादा अच्छा है, या अलग अलग रंग के फूल हो अच्छा है? अलग अलग रंग के फूल हो वो ज़्यादा अच्छा है, है ना? और सारे फूल, फूल जो एक ही साइज के हो ज़्यादा अच्छा है, या कोई बड़ा कोई छोटा कोई वैरायटी, कौन ज़्यादा अच्छा है? वैरायटी है। आप प्रसाद पाने बैठो, सारा एक ही आइटम, रोज एक ही आइटम, कैसा रहेगा? तो भगवान ने सोच समझ के क्या बनाया है? वैरायटी बनाया है।
कुछ सोच के बनाया है ना, उसको समझना चाहिए क्यों बनाया है वैरायटी। सबका स्वभाव अलग अलग बनाया, सबका रूप अलग अलग बनाया, रंग अलग बनाया, शेप साइज अलग अलग बनाया, क्यों बनाया, इसका उद्देश्य है। हम्म? और उसको आप समान नहीं कर सकते हैं। तो भेदभाव मिटाने के लिए क्या कर रहे हैं? वो स्त्री जो है वो पुरुष जैसा दिख रही, दिखने का प्रयास कर रही है, पुरुष स्त्री जैसा है, दोनों बराबर है। कैसे? स्त्री पुरुष का ड्रेस पहनेगी तो बराबर हो जाएगी, इस पुरुष जैसा हो जाएगी। है? है ऐसा कि ड्रेस मात्र पहन लेने से पुरुष का स्त्री पुरुष के बराबर हो जाएगी? पुरुष पैंट शर्ट पहनते हैं, हम भी पैंट शर्ट पहनेंगे। हम्म? नहीं, बराबर कब होंगे? बराबर होंगे नहीं, बराबर हैं दोनों, है ना, दोनों बराबर हैं, लेकिन हम नकल करने से बराबर नहीं होंगे। हमें जब हम एक दूसरे के महत्व को समझेंगे, बराबर महत्व समझेंगे, तब जाके क्या होंगे? बराबर होंगे। हम्म? जब पुरुष स्त्री के महत्व को समझेगा, जब स्त्री पुरुष के महत्व को समझेगी, हैं, तब दोनों बराबर होंगे, है ना? समझ में आ रहा है कि नहीं? हम्म। तो इसलिए संतान जो है हमारी, उसके एक तो जब हम संतान उत्पत्ति करते हैं उसी समय हमें जो है वैदिक शास्त्र कहते हैं कि गर्भाधान संस्कार होना चाहिए। क्या होना चाहिए? गर्भाधान संस्कार। ये कैसी संतान गर्भ में आएगी वो भी चुनाव किया जा सकता है। दुष्ट संतान ना आए। कश्यप और दिति के गर्भ में दुष्ट संतान आ गए हैं, हिरण्यकशिपु और हिरण्याक्ष राक्षस प्रकट हो गए दिति के गर्भ में। हम्म? क्यों? क्योंकि वैदिक तरीके से उनका गर्भाधान संस्कार नहीं हुआ, इसलिए। हम्म? तो हर चीज का जो तरीका बताया गया शास्त्र में, उस तरीके से अगर होगा जीवन यापन तो संतान जो है वो क्या होगी? चरित्रवान होगी, ऐश्वर्यवान होगी, बुद्धिमान होगी, विद्वान होगी, हम्म? और नहीं तो कुत्ते बिल्ली जैसी होगी।
हम्म, किसी काम की नहीं है। जो आप देखो बोझ बन जाएगी पृथ्वी पर। तो भक्ति विनोद ठाकुर जी ने ऐसे माता पिता को सोचना चाहिए कि मेरी संतान जो होगी वो कैसी होनी चाहिए। हम्म? केवल धन कमाना नहीं, पैसा मनी मेकिंग मशीन नहीं बनाना है संतान को। हम्म? उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना। हम्म? और माता पिता को अपने आचरण से बच्चों को शिक्षा देनी चाहिए। किससे बोलिए? आचरण से शिक्षा देनी चाहिए। हैं? कैसे, कैसे आप बोलते हो। अब देखते हैं माता पिता मम्मी पापा तो बहुत लड़ाई झगड़ा करता है, हैं? तो देख रहा है ना आपको, घर के माहौल से बच्चों की व्यक्तित्व पर असर पड़ता है। अगर माता पिता जो है उनके जीवन में अनुशासन है, डिसिप्लिन, तो बच्चा वह स्वयं डिसिप्लिन वाला हो जाएगा। है? अगर माता पिता खुद ही कोई डिसिप्लिन नहीं है, पारिवारिक जीवन में खुद ही इतनी लड़ाइयाँ झगड़े, चलिए नाम लिखिए इनका, हरि बोल। इस बार अगला संडे लव फिस्ट, हाँ लिख लो प्रभु, हाँ नाम बता दीजिए। हरि बोल, दैट्स वेरी गुड। <laughs> बस आपका कितना, पंद्रह हजार है, दो संडे बुक हो गया। हरि बोल, वेरी गुड। तो ये पहला संदेश जो मैं आपको देना चाहता था श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती के जीवन से, ठीक है, समझ में आया? है? ऐसी संतान जो क्या बने, भगवान का भक्त बने। तो बोलते भक्त बन जाएगा तो उसका लाइफ कैसे चलेगा, जीवन यापन कैसे होगा? है? भगवान सारी दुनिया को खिला रहे हैं तो अपने भक्त को भूखा मार देंगे? आपको लगता है? आपने कभी देखा कोई भक्त भूखा मर रहा है? कभी नहीं। जबकि जब धरती खाना उगाती है तो सबसे पहले वो भक्त के लिए उगाती है। इस बात को समझिए। हम्म? कभी भक्त के घर में कमी नहीं हो सकती भोजन की, है? कभी नहीं कमी होगी। हम्म? आप देखो, इसलिए चौबीसों घंटे यहाँ पे फूड फॉर लाइफ चलता रहता है, जितना खाना है खाओ खिचड़ी। क्यों? भगवान बैठे हुए, खिलाओ सबको। हम्म? जो भी आएगा मेरे मंदिर में सबको भोजन खिलाइए, है कि नहीं? इसलिए भगवान मोबाइल बजा रहे हैं।
<laughs> जिसका जिसका मोबाइल बजेगा आज, आपको भगवान की कृपा मिल रही है, आपको भक्तों को खिलाने का श्रेय आज मिलेगा, है ना। मतलब भगवान आपको चुन रहे हैं आज, ये भक्त चलो सबको खिलाओ, मोबाइल बजाए तुम्हारा। तो आप बोलोगे लेकिन भगवान तो खिला रहे हैं, तो कोई दान दे रहा है इसलिए खिला रहे हैं, तो दान देने वाला खिला रहा है ऐसे, है ना, भगवान कहाँ खिला रहे हैं? हम्म? कई बार ये लोग पूछते हैं लोग, ये, ये तो दान का पैसे से आ-, आप लोग खिला रहे हैं ना, भगवान थोड़े ना अपने पॉकेट से निकाल के दे रहे हैं, है ना। लेकिन दान लोग क्यों देते हैं? हम्म? बताइए। हम्म? भय से देते हैं, हैं? किससे? हाँ, कोई प्रेम से थोड़े दान देता है। ईडी का समन आ जाएगा अगर इनकम टैक्स नहीं दिया तो, हैं? और कोई कमा रहा है और इनकम टैक्स रिटर्न नहीं दिया तो क्या होगा? छापा पड़ेगा ना, उसको पता है छापा पड़ेगा, इसलिए टाइम पे पहुंचा देने का, नहीं तो छापा पड़ेगा। हम्म? <clears throat> तो कोई उपकार नहीं कर रहे हैं दान देकर, अपना इनकम टैक्स आगे दीजिए, GST, good and services tax. भगवान का बनाया हुआ हवा पी रहा है रोज, है माता जी सब? कितना लीटर ऑक्सीजन रोज पीती हो बताओ? और कोरोना के हिसाब से रेट लगाओ प्रभु, सब जोड़ो सबका, डेली का कितना आएगा बताओ? हम्म? कितना खर्चा है कोरोना के हिसाब से रेट लगाओ, हैं? एक लीटर ऑक्सीजन कितना खर्चा आएगा? अब, अब इतना हवा पी, ऑक्सीजन पी रहे हैं हम लोग, भगवान का किसने बनाया बताइए? भगवान का पी रहे हैं ना। हम्म? हम भगवान को क्या देंगे? उनके कर्जों तले दबे हुए हैं, है कि नहीं? भगवान के द्वारा बनाए हुए पानी पी रहे हैं। पानी कौन बना रहा है? वैज्ञानिक लेबोरेटरी में कौन बना रहा है? भगवान बना रहे हैं, बना रहे हैं ना। ऑक्सीजन भगवान बना रहे हैं, हैं? पहले लोग सोचते थे कि वैज्ञानिक बनाते हैं, इसलिए वैल्यू नहीं समझते थे, इसलिए कोरोना भेजा भगवान ने। अभी तुम लोग को बताता हूँ, सारा वैज्ञानिक मिलके ऑक्सीजन नहीं बना पाया, त्राही त्राही मच गया, मच गया ना। क्यों? भगवान याद दिलाना चाहते थे कि ज़्यादा हीरो मत बनो सब, हम्म, चलो सब मंदिर आओ, अपना इनकम टैक्स जमा करो। इसलिए छापा पड़ा था, कोरोना का छापा पड़ा था, और बहुत लेके, लेके गया कोरोना, बहुत कलेक्शन किया है। हम्म, और फिर से पड़ेगा, अगर प्रेम से नहीं देंगे तो वो तो जाएगा, कहाँ जाएगा, कैसे जाएगा, लेकिन जाएगा। हम्म, इसलिए जो बुद्धिमान होता है वो प्रेम से आके जमा कर देता है टाइम पे अपना, है ना, और बच भी जाता है वो, है ना, बच जाता है। इसलिए देखो इतना भयंकर बीमारी कोरोना है, लेकिन हमारे बहुत सारे भक्त बच गए, बहुत सारे भक्त बच गए, है ना। और <clears throat> इसलिए हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि कोई सोचे अरे हम लोग दान देते हैं, हैं? आपका रोम रोम भगवान के कर्जों तले डूबा हुआ है। पहले ये समझ लीजिए, सुन लीजिए, उसके बाद फिर सोचिए कि आपने कुछ दिया है, आपका है क्या जो आप देंगे, <laughs> पहले ये डिसाइड करते हैं, हैं? बोलता मैंने इतना दे दिया, ये देखो अहंकार, क्या अहंकार, इतना दे दिया मैंने, हम्म? हाथ, अरे दोगे तब जब हाथ होगा तब ना, हाथ देने के लिए भी क्या चाहिए, हाथ से ही देंगे ना, तो हाथ किसका है, किसका है, किसने बनाया ये हाथ, ये बताइए। चलिए, किसने बनाया, या आपने या मम्मी पापा ने? हम्म, बताइए। तो भगवान ने बनाया हाथ ना। अगर भगवान हाथ नहीं बनाए तो कई लोगों को लंगड़ा लूल्हा अंधा जन्म दे देते हैं। दे पाएगा दान? हैं? दे पाएगा? तो आप दे रहे हैं इसलिए दे रहे हैं क्योंकि आपको भगवान ने दिया है, इसलिए आप दे रहे हैं। और अगर नहीं देंगे तो अगले जन्म में आपको सबक सिखाया जाएगा। फिर आप बोलेंगे अल्लाह के नाम पे दे दे भैया, दे दे यार, दे दे, थोड़ा दे दे, हैं, खाने दाने दाने के मोहताज कर देंगे भगवान। इसलिए देना सीखिए। हम्म, सब भगवान ने दिया है आपको, इसको याद करो। नहीं याद करेंगे तो आपके जीवन में कष्ट आएगा। चोरी, आप चोर हैं। क्या है? चोर हैं। ईशावास्यम इदम सर्वम यत्किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजिथा मा गृधः कस्य सिद्धनम। हैं? आपको आंख दिया भगवान ने बनाकर, दिया ना? हम्म, आंख दिया। अगर आंख नहीं देते तो आप क्या कर लेते बताइए? घूमते रहते लाठी लेकर रोड पे, हैं? कभी आपने उनको धन्यवाद दिया कि हे प्रभु बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मुझे आंख दिया है? कितने लोगों ने थैंक्स किया भगवान को बताइए? चलिए हाथ उठाइए। कोई नहीं करता है थैंक्स, हम्म, है कि नहीं? बोले भगवान भी सोचा क्या फायदा यार इनको देने का, कभी थैंक ही नहीं करता, मत दो अगली बार, तब समझ में आएगा इनको वैल्यू, है, तब समझ में आएगा। हम्म, तो इसलिए कोई दान देता है थोड़े ना कोई आके एहसान करता है, एहसान नहीं है ये, आपका काम है ये देना, इट्स योर ड्यूटी। जो भी व्यक्ति भगवान का शरीर इस्तेमाल कर रहा है, भगवान द्वारा भगवान का कोई भी मशीन आप किसी का यूज करते हो तो डेली बेसिस पे चार्ज देना पड़ता है ना। कोई बुलडोजर लेके आएगा, किसी का बुलडोजर आप लेके आते हो, काम कराते हो, तो पर डे का कितना चार्ज देते हैं, हैं? या पाँच घंटे के लिए उबर बुक करते हैं या ओला फ्री में आता है, हैं? हाँ, चार्ज लगता है। <clears throat> भगवान का स्पीकर आप यूज कर रहे हैं, बोल रहे हैं बक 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 बक, तो किसका स्पीकर है? भगवान का स्पीकर। भगवान का कैमरा यूज कर रहे हैं, हैं? लेंस लगा हुआ है, ऑटोमेटिक कैमरा है, आंख क्या है? कैमरा है, हार्ड डिस्क लगा हुआ है अंदर, सारा डाटा रिकॉर्ड हो रहा है, हैं? अब ब्रेन, ब्रेन किसने बनाया? दिमाग भगवान ने बनाया, बनाया ना?
हम्म? कितना पावरफुल ब्रेन बनाया। हम्म? आंख देखिए कितना पावरफुल बनाया, zoom in zoom out automatic है, बगल में देखना है तुरंत zoom in zoom out zoom in, है कि नहीं? ऑटोमेट, ऑटोमेटेड है, बस इच्छा मात्र से चल रहा है। देखिए ऑटोमेशन इंजीनियरिंग है। कभी ध्यान दे-, धन्यवाद देते प्रभु कितना जबरदस्त मशीन दिया है आपने, नहीं देते ध-, धन्यवाद, कहाँ देते हैं, हैं? भगवान आपको सुंदर न बनाए कोई विवाह नहीं करे आपसे। ये विवाह भी हो रहा है तो आप धन्यवाद दो भगवान को, प्रभु आप नहीं होते तो हस्बैंड क्या, हस्बैंड तो रिजेक्ट कर देगा इसे, हट बदसूरत है ये, ठीक है नहीं? तो अगर विवाह हो गया तो धन्यवाद भगवान का है, है कि नहीं? हर चीज के लिए धन्यवाद। उनके रोम रोम कर्ज तले डूबा हुआ है भगवान के, हम क्या देंगे उनको? हम्म? तो इसलिए हमें तो प्रेम से देना चाहिए। हम्म? और <clears throat> अपने भक्तों के लिए ही भगवान ने सृष्टि बनाई है। किसके लिए? भक्तों के लिए बनाया है ये सृष्टि। ये धरती को बोला है भगवान ने कि अन्न उपजा मेरे भक्तों के लिए। हम्म? तो ये जो धरती अन्न उपजा रही है, किसके लिए उपजा रही है? जो माला करते हैं उनके लिए उपजा रही है। जिस दिन माला करने वाले छोड़ के चले जाएंगे, धरती अन्न उपजाना बंद कर देगी। पापियों के लिए अन्न नहीं उपजा रही है धरती, सब बंजर हो जाएगा। हम्म? बादल बारिश करना बंद कर देंगे, वैसे भी बंद कर रहे हैं, टाइम पे बारिश नहीं हो रही है। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि लोग भगवान को सत्ता को स्वीकार नहीं कर रहे हैं। तो आप सब भक्त लोगों को इसलिए, इसलिए भगवान की सेवा के लिए हमेशा क्या रहना है? तत्पर रहना है, भगवान की भक्ति में तत्पर रहना है। और जो भक्ति करेगा उसको कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, कभी कमी नहीं होगी। हम्म? लोग है ना, भगवान अपने भक्तों की खुद व्यवस्था करते हैं, खुद रक्षा करते हैं। योगक्षेम वहाम्यहम्। हम्म?
हम्म, योगक्षेम वहाम्यहम, खुद ढो के लाएंगे भगवान, अगर कोई नहीं देगा तो। यहां तक कहते भगवान, अगर कोई आके दे गया तो कोई ठीक है, मांगो मत किसी से। भगवान ने यहां तक कह दिया है। क्या अपने भक्तों को क्या बोल दिया? तो किसी से मांगना ही नहीं। हम्म? अगर तुमने मांगा तो किसी और से भेजवाऊंगा, नहीं मांगा तो खुद लेकर आऊंगा। हम्म? हमारी माता जी हैं, लक्ष्मी जी हैं, हैं? <laughs> कोई माँ है, इतनी माता जी लोग हैं, बताओ आपका बच्चा भीख मांगेगा तो आपको अच्छा लगेगा? हैं? क्या सोचे, हे भगवान मेरे कर्म फूटे, रोने लगेगी माँ, अरे मेरा बेटा भीख मांगेगा, हैं? मेरे जीते जी, हैं? ऐसे माँ सोचती है ना, मेरे जीते जी। उसी तरह से राधा रानी सोचती हैं, है मेरा भक्त लोग भीख मांग रहा है, है ना, ये किसकी कमी है, है ना। लेकिन हम ही लोग उल्लू हैं, भागते रहते हैं ऐसे। भगवान पे निर्भर रहेंगे तो कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। उनकी भक्ति करो। हम्म? तो बहुत कम लोग इस बात को मानते हैं, सोचते हैं मोदी जी देंगे, मोदी जी दे रहे हैं, हैं? मोदी जी बारिश कराएंगे, मोदी जी सूर्य उगाएंगे, हैं? मोदी जी हवा बहाएंगे, हैं? क्या कराएंगे मोदी जी? कुछ नहीं कराएंगे। प्रकृति करती है सारा। प्रकृति अगर एक दिन सूर्य उदय नहीं हुआ, आपका कोई पौधा नहीं उगेगा, कोई अन्न नहीं उगेगा। बारिश नहीं हुई, पीने के लाले पड़ जाएंगे पानी के। अब बारिश ही नहीं होगी तो खाएंगे क्या, भोज अन्न कैसे उगेगा, है कि नहीं? ये सारा भगवान स्वयं व्यवस्था करते हैं। यदादित्यगतम तेजो जगत भासयते खिलम यच्चंद्रामसि यच्चाग्नौ तत्तेजो विद्धि मामकम। भगवान गीता में कहते हैं कि सूर्य जो ज-, चमक रहा है, ये आदित्य गतम तेज है, जो सारे संसार को प्रकाशित कर रहा है। चंद्रमा, अग्नि, जो आग जिससे पकाते हैं भोजन, सब मेरा तेज है। भगवान कहते हैं मेरे तेज से प्रकट हो रहा है, हैं? इसलिए बोलो धन्यवाद, बोलो धन्यवाद, thank you. तब हैप्पी न्यू ईयर होगा, नहीं तो अगली ईयर कोरोना आ गया तो फिर सारा हैप्पी न्यू ईयर गया है।
केवल एक दूसरे को गुड्डी गुड्डी करने से हैप्पी न्यू ईयर नहीं होगा। Happy new year, happy new year, happy new year, आपके कहने से मेरा हैप्पी हो जाएगा? हैं? हम्म? हैप्पी तब होगा जब भगवान की कृपा मिलेगी, हम्म? जब बारिश होगा टाइम पे, हैं? जब प्रकृति भोजन देगी, धरती अन्न उत्पन्न करेगी, हम्म? दिमाग ठीक से चलेगा, हम्म? तब होगा। हम्म? तो इसलिए आज के दिन हम इस बात को समझें और तब हमारा नया साल अच्छा रहेगा। केवल हैप्पी न्यू ईयर का है, अ, भेजने से नहीं होगा हैप्पी न्यू ईयर। भगवान को धन्यवाद दीजिए। किसके लिए? 2023 के लिए। इधर भी मोबाइल बजाए, देखो ना, माता जी का नाम लिखो। चलो अब मोबाइल बजाए ना, हरे कृष्णा है, सुशीला माता जी का नाम लिखो प्रभु। देखो भगवान कितनी कृपा कर रहे हैं। हम्म? हाँ, मैं सीरियस, आप लोग मत सोचो कि मजाक कर रहा हूँ, ये सीरियस पॉइंट है। ये आपको बाद में आपको फोन आएगा, है ना, <clears throat> बहुत कृपा मिलेगा। तो इस प्रकार से जो 2023 हमारा बीत गया, हम लोग भग जीते रहे और भक्ति में लग रहे, लगे रहे, इसके लिए धन्यवाद देना है। भगवान की कृपा मिली, हम एक साल क्या किए, भक्ति किए, और अब धन्यवाद देंगे तो भगवान खुश होंगे। Very good, very good, very good, सब धन्यवाद दिया, थैंक यू, गुड, हम्म, अच्छी ट्रेनिंग हो रही है इनकी, हैं? ठीक है, चलो और सप्लाई करो अगले साल 2024 के लिए, है कि नहीं? और थैंक यू नहीं बोलेगा तो चॉकलेट नहीं मिलेगा, समझा? हम्म? तो हम लोग धन्यवाद देना चाहिए भगवान को। आज के दिन क्या करना है? धन्यवाद देना है, थैंक यू, है ना? कैसे धन्यवाद देंगे बताइए?
इसलिए आज रात में संकीर्तन रखा है भक्तों ने, आइएगा यहाँ बैठ के, हैं, धन्यवाद दीजिए भगवान को। पूरे साल आपने हमें कितने संकटों से आपने रक्षा किया प्रभु, हम हमारी, है ना, हमको पता नहीं कितने संकटों से भगवान ने हमारी रक्षा की है पिछले साल, हैं। भगवान गिनाएंगे तो आप बेहोश हो जाएंगे, इसलिए आज धन्यवाद, एक साल आपने। <clears throat> और जिनको स-, पिछले एक साल जिन्होंने सत्संग किया उनको तो विशेष धन्यवाद देना चाहिए कि ठाकुर जी ने आपको सत्संग में रखा एक साल, है ना, ये विशेष कृपा है भगवान। और जिनको भगवान ने सेवा किया दिया, सेवा करने का अवसर दिया अपना, वो तो विशेष धन्यवाद, विशेष से भी विशेष, निर्विशेष, सॉरी, अत्यंत विशेष। <laughs> सेवा का अवसर जल्दी नहीं मिलता, सत्संग सबको मिल जाएगा लेकिन सेवा का अवसर जल्दी नहीं मिलता है, है ना। सेवा आप लोग सेवा का अवसर दे रहे हैं भगवान। अभी वेबसाइट बन रहा है, हम्म, एक का पाँच, एक का पाँच, एक का पाँच। अगर आप वहाँ एक रुपया दोगे तो रिटर्न मिलेगा कितना? पाँच से भी ज़्यादा। हम्म, सब भगवान गिन गिन के आपको जब आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी तब देंगे। कब देंगे? जब सबसे ज़्यादा आपको ज़रूरत रहेगी तब। हम्म, समझ में आया? तो बोले प्रभु जी, प्रभु कल तो दिया था, आज आया नहीं रिटर्न, अभी तक नहीं आया, दो साल हो गए। नहीं, भगवान जमा करके रखते हैं, है ना। कब के लिए? कब के लिए जमा करके रखते हैं? जब कोई नहीं होगा, जिसका कोई नहीं उसका, है ना, उस समय के लिए बचा के रखते हैं, है ना। अभी तो इसकी गाड़ी चल ही रही है, है ना, इधर उधर से व्यवस्था हो जा रहा है तो खींचने दो अभी, है ना, इमरजेंसी के लिए रखते हैं, उस समय सप्लाई किया जाएगा, है ना। <clears throat> नेहा विक्रमनाशो अस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमपि अस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्। थोड़ा भी अगर कोई कर देगा मेरी सेवा तो मैं उसकी रक्षा करूंगा। कब?
महान भय के समय जब बहुत भयभीत होगा उस समय आऊंगा, उसकी रक्षा करूंगा। हम्म? ये मत सोचिए कि भगवान को ये शायद भूल गए होंगे, भगवान पता नहीं नोट करते होंगे कि नहीं, उनकी डायरी इतनी बड़ी होगी क्या है? होती है डायरी इतनी बड़ी भगवान की? बहुत बड़ी डायरी है भगवान की, बहुत, है ना। अगर आप भगवान से पूछेंगे कि आज सुबह से अभी तक क्या क्या मैंने सोचा, एक एक चीज बता देंगे आपको। हर सेकेंड का एक एक डाटा उनके पास रहता है, है ना। हर जीवात्मा का हर सेकेंड का एक एक डाटा, कब कौन क्या सोच रहा है, एक एक चीज भगवान के पास रिकॉर्ड रहता है। <coughs> ऐसे थोड़े ना भगवान है। <laughs> कई जन्मों का, जन्म जन्मांतर का सब डाटा उनके पास है। हम्म? आप घबराओ मत, डिस्क्लोज नहीं करेंगे, सीक्रेट रखते हैं, अपने पास रखते हैं दबा कर, है ना। सोशल मीडिया पर वायरल नहीं करेंगे, ठीक है। <laughs> तो कृष्ण जो हैं इतने दयालु हैं, हम सबको इतना कुछ, लेकिन भगवान की सबसे बड़ी कृपा ये होती है जब वो हमको कुछ सेवा में लगाते हैं। हम्म? क्योंकि जो कोई उनकी सेवा अगर कोई कर देता है ना, तो भगवान उसके प्रति अनुग्रहित महसूस करते हैं। क्या महसूस करते हैं? अनुग्रहित। मैं ऋणी मानते हैं अपने आप को। क्या मानते हैं? ऋणी। सेवा करता है तो क्या सेवा, दान नहीं। क्या दान और सेवा में अंतर है। क्या अंतर है आप जानते हैं? अगर आप भगवान को दान देंगे तो भगवान आपको कई गुना रिटर्न कर देंगे। हम्म? समझ में आया? लेकिन अगर सेवा करेंगे तो क्या होगा? रिटर्न नहीं करते हैं, याद रखते हैं उसको। क्या याद रखते हैं? रिटर्न कर दिया, बिजनेस खत्म, हमारा आपका कोई रिश्ता नहीं है। जैसे नौकरी करते हैं, कंपनी पैसा दे देती है, खत्म, प्रोफेशनल डीलिंग। क्या? हम्म? जितना हमारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ था उसके अनुसार दान इतना दिया आपने, ठीक है, इसके हिसाब से, इस फार्मूला के हिसाब से इंटरेस्ट जोड़ के इतना इनको, जैसे बैंक में होता है वैसे रिटर्न करो। हम्म? जैसे कोई पिता होता है ना, कोई ब-, बड़ा कोई कंपनी का ओनर है, है ना, उसकी कंपनी कोई मैनेजिंग डायरेक्टर है, वो पे काम कर रहा है, तो उसको सैलरी देता है 1 लाख 2 लाख, है कि नहीं?
और पूरा गिन के देगा कितने घंटे हुआ सब निकालो कितना। लेकिन उसका बेटा आएगा तो अपना बेटा आ गया अगर, पापा, उसने केवल एक ही काम किया है, क्या काम किया? पापा, दो शब्द बोला और कुछ नहीं करता है, बाकी तो हेडेक ही देगा। पापा पापा ऐसे बोलेगा बस उसके। हाँ बोलो बेटा, बेटा क्या हुआ? पापा मर्सिडीज खरीदना है। अरे तो हाँ तो इसमें क्या बात है, बोलो, चिंता की क्या बात है, लाओ इधर, लो अस्सी लाख का चेक। क्या काम किया? पापा। ये सेवा भी उसका ऐसा ही है, कुछ नहीं करता, केवल बोलता है पापा। उस तरह से भक्त लोग कोई सेवा भी नहीं करते, केवल एक ही काम होता है, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम राम, बस हो गया। बोलो बेटा क्या चाहिए? बुक डिस्ट्रीब्यूशन की तैयार, कोई बात नहीं, हुआ हुआ तो भी नहीं हुआ कोई बात नहीं, है कि नहीं? प्रयास किया, ठीक है, बेटा ने प्रयास किया, है ना? क्यों? क्योंकि उसमें कैलकुलेशन नहीं होता है संबंधों में। क्या होता है? अप-, आत्मीयता रहती है, अपनापन होता है। सेवा में क्या होता है? अपनापन होता है, है? फ्लाइट में जो होता है वो सेवा नहीं है। वो फ्लाइट में बोलते हैं हमको दोबारा फिर से सेवा का अवसर दीजिएगा, फिर से हमारी एयरलाइन बुकिंग कीजिएगा। वो सेवा थोड़े ना है, वो, वो तो बिजनेस है, व्यापार है। वो तो क्या है? वो सेवा नहीं है, वो झूठ मूठ का सेवा का नाम यूज किया गया वहाँ, उसको व्यापार बोलना चाहिए। <laughs> सेवा नाम को बदनाम किया जा रहा है, वो सेवा नहीं है। ठीक है, सेवा क्या है? सेवा ये <clears throat> कि बदले में कुछ लिया नहीं, वो सेवा होती है, है ना? अगर एजेंडा है तो वो सेवा नहीं हुआ है। सेवा कर रहे हैं फिर बाद में बोलेंगे ये लंबा लिस्ट निकालेंगे, हैं, तो क्या हो गया? देखिए लिस्ट आ गया, है ना? तो इस तरह से <clears throat> भगवान जो है हमको अवसर दे रहे हैं सेवा करने का, तो वो सबसे बड़ी कृपा है। क्योंकि अगर कोई सेवा कर देता है, और सेवाओं में सबसे श्रेष्ठ सेवा क्या है? पापा। ये सबसे इंपॉर्टेंट सेवा है। जाइए प्रेम से क्या बोलिए?
बस इतना चाहिए भगवान को, और कुछ नहीं। आप देखो कमाल, देखो नाम जप करके देखिए कमाल, भगवान कितने, है ना। और बस थोड़ा सा ध्यान रखना है कि है, किसी को कष्ट मत दो, है क्या, किसी को कष्ट मत दो। ह-, हरे कृष्णा करके और कष्ट देंगे जाके किसी को तो फिर भगवान नाराज हो जाएँगे। हैं, मेरे सामने पापा बोलता है, आप पीछे जाके दादागिरी करता है, हैं, तो मेरा बेटा नहीं है, जा भाग यहाँ से, है ना। तो क्राइम नहीं, क्राइम करेंगे तो भगवान नाराज हो जाएँगे। तो आचरण अच्छा रखना है, किसी को कष्ट नहीं देना और हरि नाम करना, बस इतना कीजिए। देखिए फिर तो भगवान है तो दौड़ के आएँगे सब कर। कुछ मांगिए मत उनसे, क्या कुछ मांगिए मत। अगर कुछ हो जरूरत पड़ेगा वो खुद दे देंगे आपको। क्या दे देंगे? अरे, ले लो सब। हम्म? लेकिन उस तरह का भगवान के साथ संबंध जब बन जाएगा तब ठीक है। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आज के दिन है किसके लिए? ध-, धन्यवाद देने के लिए। धन्यवाद कैसे देंगे?
कृष्णा हरे कृष्णा।
वेरी गुड। चौंसठ माला अगर आप कर सके तो और अच्छा है। इसलिए ये पता नहीं क्या डिस्को डांस में जाता है, सब शराब पीता है। आप देखोगे आज के दिन लोग है ना रोड पे लुढ़के मिलेंगे रात में। ये अच्छा किया है, गुड, ऐसे ही होना चाहिए, है ना। <clears throat> ये पता नहीं कहाँ से वायरस आ गया पाश्चात्य संस्कृति का भारत में, ये है ना कि शराब पी के, मांस खा के, सब करके और नया साल मनाता है, पाप करता है, तो कैसे हैप्पी न्यू ईयर होगा उसका? तो पूरा ईयर जो है उसका डिप्रेशन में जाएगा। शुरुआत ही ऐसा किया तो बाद में क्या होगा? तो मैं यही विराम दूँगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप लोग बहुत भाग्यशाली हैं। हरे कृष्णा कीजिए आज जितना ज़्यादा से ज़्यादा, और कल सुबह मंगल आरती में आइए।
मंगल आरती में आएंगे तो आपको भगवान की नया स-, पूरा साल मंगल रहेगा आपका सुबह, ठीक है। हरे कृष्णा। आप कुछ बताना चाहते हैं?
हरे कृष्णा।
बिल्कुल पाप है, आपको डाउट है इसमें? मुझे दारू पीना पाप है, महापाप है, पाप नहीं है, महापाप है। इसीलिए देखो अभी बच्चों को पत-, यहाँ तक पता नहीं है कि दारू पीना पाप कैसे है, हम्म? कैसे पाप है? बहुत बड़ा पाप है। भगवान ने आपको शरीर दिया है उसको दारू पीने के लिए है? बोलिए, भगवान ने आपको सर-, शरीर दिया भक्ति करने के लिए, नहीं दारू पीने के लिए थोड़ी दिया है। आप उसका मिसयूज कर रहे हैं। आपको कोई चीज़ दिया गया और आप उसको जिस चीज़ के लिए दिया गया उसमें इस्तेमाल ना करके कुछ और कर रहे हैं, तो क्या है ये? क्राइम है। कंपनी ने आपको गाड़ी दी कंपनी का काम करने के लिए और आप उसको बेकार के काम में लगा रहे हैं गाड़ी को, तो कंपनी छीन लगी ना गाड़ी, ये और नो है। उसी तरह से भगवान ने आपको शरीर दिया भक्ति करने के लिए, आप उसे शराब पी रहे हैं तो छीन लिया जाएगा शरीर, है ना। बहुत कीमती शरीर है। और कोई प्रश्न? यस।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी, जैसे आप कहते हैं कुछ नहीं भगवान जी से मांगने के, तो हम कुछ नहीं मांगते, कभी नहीं मांगते, मगर ये कहते हैं जैसे कोई चीज़ हमारे, उम, पैसे फंसे हुए रहते हैं, चाहे मकान खाली रहते हैं, तो कहते हैं भगवान जी आप जो दिए हैं उसको तो आप,
हम्म, रक्षा तो कर दीजिए कम से कम।
तो प्रभु जी
सही में है तो, तो भगवान खुद ही बोलते हैं कि मैं रक्षा करता हूँ। <clears throat> लेकिन <clears throat> हमेशा याद रखिए कि भगवान से जो कोई नहीं मांगता है, कुछ मांगता नहीं है न, भक्त मांगता है, उसमें भाव ये नहीं रहता है कि आपको है ना बिजनेस वाला भाव नहीं रहता है, है ना। भक्त जब मांगता है तो बिजनेस वाला भाव नहीं रहता है, कभी-कभी मांगता है। अब हम लोग भी भगवान को बहुत परेशान कर देते हैं, हैं? कोई बोलेगा भगवान भूख लगा है थोड़ा रबड़ी का व्यवस्था करा दो, भगवान टॉयलेट में जो वो फ्लश खराब हो गया थोड़ा ठीक करा दो, अगर भगवान ऐसे करने लगे तो आप देखना लोग शुरू करा देंगे फ्लश ठीक कराना उनसे। इसलिए भगवान अपना स्टैंडर्ड थोड़ा बनाने के लिए मना कर देते हैं। आप समझी बात को? तो छोटी छोटी चीज़ों में हमें भगवान को इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए। पहले खुद प्रयास करो, है ना। ये हुई कि मच्छर मारने के लिए तोप लेके आ रहे हैं, हे प्रभु थोड़ा तोप दे दो, क्या करना है? मच्छर मारना है, रूम में मच्छर आ गए हैं, है ना। तो आप चिंता मत करो, ये सब भगवान से छोटी छोटी चीज़ें नहीं बतानी चाहिए, है ना। उनके ऊपर छोड़ दीजिए। क्या उनके ऊपर छोड़ दीजिए? बोलिए, लेकिन बोलिए आपके ऊपर है। हाँ, ये बढ़िया है कि आप मारो भी राखो भी, जो इच्छा तोहार, दे देंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन नहीं भी देंगे तो मेरे आप ही भगवान हैं मेरे। ये नहीं कि नहीं दिया चलो साईं बाबा के पास, कई लोग ऐसा करते हैं ना, हैं। तो भगवान जानबूझ के कई बार नहीं देते, तू जा साईं बाबा के पास, हम चाहते कि तू चला जाए यहाँ से, गेट आउट ऑफ हियर. है, पॉलिटिशियन है नहीं, बीजेपी टिकट नहीं देती है तो कांग्रेस में चले जाते हैं, जो कांग्रेस टिकट नहीं देती तो बीजेपी। भगवान के साथ भी ऐसे पॉलिटिक्स करते हैं लोग। तो भगवान बोलते तू बढ़िया है, चला ही जा, किसी और पार्टी में जा, तेरे जैसे लोग जरूरत नहीं है मुझे भक्तों की। हाँ सही बोल रहे हैं आप। तो इसलिए भगवान जो हैं वो कई बार हमारी भक्ति की परीक्षा लेते हैं। क्या करते हैं? परीक्षा लेके जानते हैं कि ये भक्ति जो है इसका कमजोर है ना। तो हम भगवान को मांगे, लेकिन फिर लास्ट में ये बोले कि आप देंगे तो भी ठीक, मत प्राणनाथस्तु सएव ना पर आश्लिष्य वा पात्रताम पिनष्टु माम अदर्शनात् मर्महताम करोतु वा यथा तथा वा विदधातु लंपटो मत प्राणनाथस्तु से, है ना। ये नहीं कि अगर टिकट नहीं मिला तो हम पार्टी बदल देंगे, है ना। हम तो पत-, जानते हैं आपके बारे में, आपको सफाई देने की जरूरत नहीं है, हम जानते हैं आप सब महान भक्त हैं, है ना, मुझे पता है। ओके, यस, पूछिए, समय हो गया
हरे कृष्णा। एक लास्ट क्वेश्चन ले लें पूछिए।
है, एक क्वेश्चन ले ले। माता जी बहुत देर से हाथ उठा रही हैं।
हरे कृष्णा। एक छोटा सा अनुरोध है सभी भक्तों से, सभी भक्त बैठे रहेंगे जब तक प्रभु जी सिंह आसन पे हैं तब तक सब भक्त बैठे रहेंगे।
ये टिकट है ये, है ना, नहीं तो छापा पड़ जाएगा। जब भी आप मर्यादा को नहीं पालन करते तो आप आफत
हरे कृष्ण।
को बुलावा देते हैं, है ना। सारे ग्रह नक्षत्र रेडी रहते हैं अटैक करने के लिए। तो अगर संत का सम्मान करेंगे तो वो अटैक नहीं करेंगे, है ना। तो संत जब बैठा रहता है, ये अगर आपने मन में सोच भी लिया ना, नहीं प्रभु जी जब उठेंगे तभी उठेंगे, इससे बहुत रक्षा होती है। हम्म? ये छोटी चीज़ें नहीं है, ये इतने मात्र से भगवान देख रहे हैं ना हर व्यक्ति को, अंदर बैठे हैं, ये क्या सोच रहा है, ये क्या सीख रहा है, डिसिप्लिन में है कि नहीं है, है ना। तो ये सब सीखना चाहिए। मर्यादा, इसको क्या बोलते हैं? मर्यादा का पालन। हम्म? धर्म, धर्म को अगर रक्षा करेंगे, मर्यादा का पालन करेंगे, तो मर्यादा हमारी रक्षा करता है विपत्तियों से। हम्म? तो इसलिए बता रहे हैं आपके, है ना। यस, बैठे रहना चाहिए। दो मिनट में बहुत सारा गाड़ी ट्रेन नहीं छूट जाएगी आपकी, है। <clears throat> यस, आप बोलिए।
हरे कृष्ण प्रभु जी। प्रभु जी, अ, आज जैसे भक्ति सिद्धांत प्रभुपाद का तिरुभाव तिथि है, तो इनके गुरु महाराज गौर की तो किशोर दास बाबा जी महाराज ने इनको तीन चीज़ बताई थी कि तुम शिष्य मत बनाना और भौतिकवादी लोगों से बचना और कलकत्ता कभी मत जाना।
हम्म।
तो लेकिन सारा वो जो है वो उल्टा हुआ। तो
कहाँ उल्टा हुआ? बिल्कुल उन्होंने एक भी शिष्य नहीं बनाया।
इसको कैसे समझेंगे?
भक्ति सिद्धांत ठाकुर ने एक भी शिष्य नहीं बनाया, उन्होंने भगवान के भक्त बनाए। उन्होंने भौतिक आदि लोगों का संग नहीं किया, दुखी लोगों का संग किया। जो पीड़ित थे, दुखी थे, माया से प्रताड़ित हो रहे थे, उनको बचा रहे थे, इसके लिए मना नहीं किया था। और तीसरा क्या था? माया नगरी में गए ही नहीं। वैष्णव तो जहाँ रहता है वो भगवान का धाम ही होता है। वो कलकत्ता में कभी नहीं थे, वो तो कलकत्ता में थे ही नहीं, वो तो वृंदावन में रहते हैं हमेशा। बहुत कम लोग इस बात को समझ जाते हैं, इसलिए वैष्णव क्रिया मुद्रा बिके ना बुझाए, है ना। बहुत महान संत थे, है ना। हम उनकी महिमा को समझ नहीं पाते हैं, इसलिए हमेशा सोचते हैं।
ऐसे ही कि उन्होंने शिष्य बनाए नहीं हो तो भक्त बनाया। हम्म, शिष्य का मतलब क्या होता है? गुरु भाव नहीं था उनके अंदर, वो गुरु नहीं थे, वो, वो अपने शिष्यों के दास थे, अपने शिष्यों के सेवक थे। वो हमेशा सेवा उनकी शिक्षा दे रहे थे ताकि वो भगवान के धाम जाए, उनको ट्रेन करने की सेवा थी उनकी, वो सेवा कर रहे थे। हम्म? ओके, हरि बोल। Thank you so much. समय हो चुका है। आप सब भक्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।
हर
पिछले 2023 में आप सबने बहुत सेवा दिया और 2024 में भी ऐसे ही आपको क्या करना है, सेवा देना है। ठाकुर जी की सेवा कीजिए। ये ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता है, बहुत सौभाग्य के साथ ऐसा अवसर मिलता है सेवा करने का। भगवान आपको सब याद रखेंगे, है ना, और समय आएगा तो आपको उसका लाभ मिलेगा। ठीक है, हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा। तो हमें प्रभु जी का इतना कीमती समय मिला है ना, तो हम कैसे धन्यवाद करेंगे प्रभु जी का। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे।